हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel cooking with Urmi blog में आप सबका स्वागत है और आज मैं फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। वो है बिहार की फेमस डिश सत्तू का पराठा। ये बिहार में बहुत ही ज़्यादा फेमस है, तो मैं खुद बिहार से हूँ तो मैं बता सकती हूँ कि ये पराठा कितना ज़्यादा टेस्टी होता है और टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सत्तू का पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप के करीब हम सत्तू ले लेंगे। ये चना का सत्तू होता है, यानी जो रोस्टेड चने होते हैं उसे पीस लिया जाता है, तो ये चना का सत्तू तैयार होता है। तो एक कप चना का सत्तू लेंगे और साथ में लेंगे दो मीडियम साइज का चॉप किया हुआ प्याज या एक बड़ा साइज का प्याज, तीन से चार हरी मिर्च मिर्च को हम दरदरा सा कूट लेंगे और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट या फिर दरदरा सा कूटा हुआ अदरक लहसुन, स्वाद अनुसार नमक और इसमें डालेंगे हम एक नींबू का रस। इसमें खट्टापन रहता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें जो खटास रहती है और चटपटी तीखी जो मिलावटी टेस्ट होता है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये पराठा खाने में। तो एक नींबू का रस डाल देंगे और इसमें जो खास ingredient जाता है वो है आम का अचार। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देता है ये आम का अचार। और साथ में डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब हम सरसों का तेल। ये भी ज़रूरी है डालना, आम का अचार और सरसों का तेल तो निहायती ज़रूरी है कह सकते हैं इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए, क्योंकि ये तो ज़रूर ही डलता है, कुछ डले ना डले आम का अचार और सरसों का तेल तो ज़रूर ही डलता है। तो इस तरीके से आम का अचार डाल लेंगे, यानी आम का गुठली निकाल लेंगे और कुछ थोड़ा बहुत आम का मसाला जो होता है वो डालेंगे और सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरीके से भुरभुरा सा हमें मिक्स करना है, यानी कह सकते हैं दरदरा टाइप का, बिल्कुल डो फॉर्म में हमें नहीं मिक्स करना है, ना इसमें पानी डालना है। अगर आपको लगे कि ज़्यादा ही सूखा हो रहा है तब आप पानी थोड़ा बहुत पानी का छींटा लगा सकते हैं, लेकिन पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। तो देख सकते हैं इसी तरीके से मैंने मिक्स कर ली है और बिल्कुल परफेक्ट हमारा बनकर तैयार हुआ है ये स्टफिंग। तो बस चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने दो कप के करीब gehu ka aata लिया है और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, यानी एक चम्मच के करीब नमक और दो से तीन चम्मच सरसों का तेल, क्योंकि ये पराठा अधिकतर सरसों के तेल में भी बन तेल में ही बनता है, क्योंकि रिफाइंड ऑयल में बहुत कम बनता है। अगर आप नहीं खाते हैं तो उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल का टेस्ट ही अलग होता है। तो इस तरीके से दोनों को मिक्स कर लेना है, नमक, आटा और तेल, यानी तीनों को मिक्स करना है एक अच्छा बाइंडिंग आने तक। और इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। ना हार्ड लगाना है हमें, यानी ना टाइट लगाना है ना ज़्यादा सॉफ्ट लगाना है, बिल्कुल मीडियम लगाना है जैसे हम पराठे के लिए लगाते हैं। तो अच्छा खासा हम लगा लेंगे आटा, यानी सॉफ्ट बिल्कुल चिकना कर लेंगे लगाकर और इसे हम ढक देंगे। और ढकने के बाद इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे ताकि आटा हमारा अच्छी तरीके से सेट हो जाए। तो पाँच से सात मिनट बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और रेडी है हम पराठा बनाने के लिए। तो चलिए फटाफट से हम पराठा बनाते हैं। तो पराठा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है वो हमने ले ली है। तो थोड़ा सा यानी आटा ले लेंगे, यानी थोड़ा सा डो ले लेंगे और उसका हम पेड़ा बना लेंगे। यानी जितना बड़ा पराठा बना चा, चाहते हैं उतना बड़ा आप डो ले लें और उसका पेड़ा बना लें। फिर आप पूड़ी के साइज़ का इसको मोटा सा यानी बेल लें, यानी या कह सकते हैं मोटा पूड़ी बना लें। तो इस तरीके से आप बेल लें। इस इस तरीके से स्टफिंग भरने में बहुत ही आसानी होती है। जिसको नहीं भी आता है वो भी बड़ी इजीली स्टफिंग भर सकता है। तो इसमें हम दो चम्मच जो सत्तू का स्टफिंग हमने बनाई थी वो डाल लेंगे और इसका सब चारों साइड के किनोर को इकट्ठा करके इसे बंद कर लेंगे। तो इस तरीके से बंद कर लेना है। अगर आपको लगे कि स्टफिंग ऊपर की ओर आ रहा है तो उसे आप थोड़ी दबा दें और फिर चारों साइड से स्टफिंग को हम बंद कर लेंगे और इसे दबाते हुए चिपटा कर लेंगे। फिर आप इसे सूखे आटे में अच्छी तरीके से लपेट लें और फिर आप इसे बेल लें। जैसे हम बेलते हैं, लेकिन बिल्कुल तेज़ या दबा के हमें नहीं बेलना है, नहीं तो क्या होगा, स्टफिंग निकल जाएगी। तो इसलिए हम बड़ी धीरे धीरे बेलेंगे और स्टफ बेलने से पहले हम थोड़ी इसे इस तरीके से दबा लेंगे ताकि चारों साइड स्टफिंग अच्छी तरीके से फैल जाए। तो ये देखिए हल्की हल्की हाथों से और साइड से बेलना है, डायरेक्ट बीच से नहीं बेलना है, नहीं तो क्या हो सकता है अगर ज़्यादा तेज़ आप बेल देंगे तो स्टफिंग बाहर आ जाएगी। तो इसलिए आप पहले साइड से हल्की हल्की हाथों से बेल लें, इसके बाद बीच में बेल लें। तो इसी तरीके से हमें राउंड शेप में बेल कर तैयार कर लेना है पतला सा। तो ज़्यादा मोटा भी हम नहीं बना रहे हैं और देख सकते हैं काफ़ी बड़ा मैंने पराठा बना लिया है और बिल्कुल भी नहीं फटा टूटा है कहीं से। देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट और कितना पतला भी मैंने बनाई है। तो तवा को मैंने गर्म होने के लिए रख दी थी, तो इसमें हम डाल देंगे और कुछ सेकेंड हम सेक लेंगे, फिर हम इसे पलट देंगे और कुछ सेकेंड सेक लेते हैं और फिर हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल एक चम्मच के करीब, क्योंकि मैं सरसों के तेल से ही बना रही हूँ तो इसलिए हम सरसों का तेल का ही यूज करेंगे। और तेल अच्छी तरीके से हम पराठे में लगा लेंगे चारों साइड से अच्छी तरीके से, और नीचे से जब सीख जाए तब हम इसे पलट देंगे और दोनों साइड से अच्छी तरीके से अच्छा कलर आने तक हम पराठे को सेक लेंगे, यानी कच्चा बिल्कुल भी ना रहे और अच्छी तरीके से हम सेक लेंगे। तेल चारों साइड अच्छा तरीके से लगा लेना है और गैस का फ्लेम ज़्यादा हाई भी नहीं रखना है, नहीं तो बहुत ही जल्दी जल जाएगा। और आप देख सकते हैं धीरे धीरे खुद ही ये पराठा हमारा फूल कर तैयार हो रही है, बिल्कुल भी दबाने का ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक खुद ही फूल गई है, इतना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है, सॉफ्ट, और देख सकते हैं फूला कितना बढ़िया है हमारा। तो दोनों साइड से अच्छा कलर आने तक इस तरीके से हम पका लेंगे पराठे को और ये परफेक्ट अच्छी तरीके से यानी पक गया है तो इसका एक्स्ट्रा तेल निकाल लेंगे और इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। और देख सकते हैं पराठे का कलर भी बिल्कुल परफेक्ट आया है और बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक भी गया है। तो इसी तरीके से यानी सेम प्रोसीजर से हम दूसरा पराठा भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस आटे का छोटा सा टुकड़ा ले लेना है और उसको हम हाथों से पेड़ा बना लेंगे और फिर हम इसे बेल लेंगे पूड़ी साइज़ का। तो अगर आप कटोरी टाइप का भरने आता है आपको तो उस तरीके से भी भर सकते हैं, लेकिन जिसको नहीं आता है तो इस तरीके से आप बेल लें और फिर आप स्टफिंग भरें। बड़ी आसानी होती है ऐसे भरने में। तो आपको जैसा सुविधा लगे उस हिसाब से आप भर सकते हैं। तो देखिए, और इसमें जितना चाहे स्टफिंग भर सकते हैं, यानी ज़्यादा ओवर भी नहीं, दो चम्मच मैंने भर कर डाली है, पहले से थोड़ा ज़्यादा ही मैं डाली हूँ और बिल्कुल भी नहीं बिखरेगा, ये नहीं होगा कि ज़्यादा डाल दी तो फट जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और ऐसे ही चारों साइड का किनोर लेके एक जगह इकट्ठा करके दबा लेना है और फिर इसे दबाते हुए हम इसे चपटा कर लेंगे, यानी फिर से हम इसका पेड़ा बना लेंगे। और पेड़ा बनाने के बाद सूखे आटे में हमें लपेट लेना है इस तरीके से। और लपेटने के बाद इसे हम चकले के ऊपर रखेंगे और हल्की हाथों से चारों साइड से अच्छी तरीके से दबा लेंगे ताकि जो स्टफिंग है चारों साइड अच्छी तरीके से फैल जाए। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस तरीके से ज़रूर कर लें ताकि स्टफिंग एक जगह इकट्ठा भी नहीं होगा और फैल लेगा भी चारों साइड। तो बस धीरे धीरे यानी हल्की हल्की हाथों से इसे हम बेल लेंगे। बहुत ही इजी प्रोसीजर है, बनाना भी बिल्कुल आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। क्या बताऊँ, जब आप ट्राई कीजिएगा और बनाइएगा, खाइएगा, तब आपको पता चलेगी, ऐसे तो कुछ भी बोल लो। तो बस दूसरा पराठा तैयार है, चलिए इसे भी सेक लेते हैं। तो बस इसी तवे में हम इसे रख देंगे, कुछ सेकेंड सिकने देंगे, फिर हम इसे पलट देंगे। और कुछ सेकेंड दोनों साइड से सिकने के बाद हम इसमें तेल डालेंगे। तो वही आप चाहे तो तेल कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा भर भर के ही तेल डालना है। तो थोड़ा ज़्यादा तेल डालने से क्या होता है, ऊपर से जो पराठा होती है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है और खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है है ना। तो आपको जैसा सुविधा लगे, अगर आप कम तेल खाना पसंद करते हैं तो कम तेल लगा लें, यानी और ऐसे ही आप सेक लें पकने तक, अच्छा खासा कलर आने तक दोनों साइड से। तो बस ऐसे ही सेक लेना और देख सकते हैं कितनी फूली फूली बनकर तैयार हो रही है। ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल भी फूल नहीं रही है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, अच्छी तरीके से फूल रही है। और दोनों साइड से अच्छी तरीके से पकाने के बाद इसे भी निकाल लिए हैं। और इसी तरीके से हम सारे पराठा बनाकर दिखाती हूँ मैं। तो चलिए, तो ये मैंने सारे पराठा बना लिया है और देख सकते हैं 2 cup गेहूं के आटे से मैंने कितने सारे पराठा बनाकर तैयार कर लिया है। यानी इतना पराठा मैंने बनाई है कि 3 से 4 आदमी बड़ी आसानी से खा सकते हैं। और ये मैं दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट बना है। तो देख लिए वीडियो, यानी बहुत ही इजी तरीके से मैंने बताई है और इसे मैं तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि इसका स्टफिंग देख सकते हैं। आप चारों साइड इसका स्टफिंग बराबर फैला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कहीं स्टफिंग है, कहीं नहीं है, कहीं यानी बिल्कुल आटा ही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चारों साइड बराबर स्टफिंग है और कितना सॉफ्ट हमारी जो ये पराठा है सत्तू का बनकर तैयार हुई है और कलर भी बिल्कुल परफेक्ट आया है है ना। बहुत ही आसान बनाना, तो जाइए आप लोग भी फटाफट बनाइए, खाइए और कमेंट बॉक्स में बताइए कैसी बनी। तो मैं भी सर्व कर लेती हूँ फटाफट से, गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप चाहे तो इसे दही के साथ खा सकते हैं और अधिकतर इस, इसके साथ खाया जाता है बैगन का भरता। अगर बैगन का भरता की रेसिपी चाहिए तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना। तो दही में मैंने थोड़ा सा यानी लाल मिर्च पाउडर छिड़क ली हूँ और ये हमारा थाली तैयार है। आप इसे लंच या डिनर किसी चीज़ में भी शामिल कर सकते हैं और गर्मियों के दिन में ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो जाइए मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए।